नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की गई सीटेट दिसंबर 2021 के दिनांक 11 जनवरी 2022 शिफ्ट के पेपर के संस्कृत पार्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। सीबीएसई बोर्ड के द्वारा सीटेट दिसंबर 2021 में प्राइमरी स्तर के लिए कुल 23 शिफ्टों में ऑनलाइन मोड में पेपर का आयोजन किया गया था, जिसमें से ये आप बारहवें शिफ्ट का पेपर देख रहे हैं। अगर आप सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन के साथ साथ अपर प्राइमरी के सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं, इसके अलावा सीटेट में पूछे जाने वाले सभी सब्जेक्ट्स के कंप्लीट पेडागॉजी को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, प्रश्न संख्या 121 से 128 तक दिए गए अनुच्छेद यानी पैराग्राफ पर आधारित पूछा गया था। पैराग्राफ पर आधारित प्रश्नों को सॉल्व करने की सबसे अच्छी विधि है कि सबसे पहले आप प्रश्नों को एक बार देख लीजिए, उसके बाद जब आप पैराग्राफ को पढ़े होंगे तो तुरंत आपको उसका उत्तर क्लिक करेगा। साथ ही दो से तीन प्रश्न ग्रामर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसको सॉल्व करने के लिए आपको पैराग्राफ पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं होती है। तो कई बार क्या होता है कि ऑनलाइन परीक्षा में हमारे पास समय की कमी होती है, तो अगर डायरेक्टली प्रश्नों पर जाएंगे तो दो से तीन प्रश्न जो ग्रामर बेस्ड क्वेश्चन है कम से कम आप उसे हैंडल कर पाएंगे। यहाँ पर अगर मैं पूरे पैराग्राफ को पढ़ करके उसका अर्थ हिंदी में बताने लगूँ तो बहुत ज़्यादा फालतू में आपका समय व्यतीत होगा। इस वजह से डायरेक्टली हम लोग प्रश्नों को देखेंगे और उसका उत्तर इस पैराग्राफ में ढूंढने की कोशिश करेंगे। चलिए पहले प्रश्न पर चलते हैं। तृतीय मत्स्य किम नामासित, यानी कि तीसरी जो मछली थी उसका क्या नाम था, ये हमसे पूछा जा रहा है। थोड़ा सा मैं थीम बताना चाहूंगा इस पूरे पैराग्राफ का। यहाँ पर एक सरोवर की बात की गई है, तालाब की बात की गई है, जिसमें तीन मछलियां रहती थी, तीनों का अलग अलग नाम बताया गया। और उसके बाद से एक मछुआरा जो था, जो फिशरमैन था, वो आता है और पहले शाम को आता है, लेकिन शाम को उसको मछली नहीं मिलती है। फिर वो निश्चय करता है कि मैं सुबह में आऊँगा, और सुबह में आकर के किस प्रकार से मछलियां बच के निकलती हैं उस मछुआरे से, यही पूरा इस अनुच्छेद में बातें कही गई हैं। ठीक है, हमसे पहला प्रश्न पूछा गया कि तीसरी जो मछली थी उसका नाम क्या था। चलिए पैराग्राफ में चलते हैं। पहले ही लाइन में इसका उत्तर मेंशन किया गया है, कस्मिंश्चिद जलाशय, यानी कि किसी जलाशय में अनागत विधाता प्रत्युन प्रत्युत्पन्नमति यब्द विषयश्चति त्रयो मत्स्य संति, यानी कि किसी जलाशय में अनागत विधाता, प्रत्युत्पन्नमति और यब्द विशेषचति, ये तीन मछलियां रहती थी। तो हमसे तीसरी मछली का नाम पूछा गया था, तो तीसरी मछली का नाम क्या हो जाएगा, यब्द विशेषचति। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर एक में यब्द विषय की बात की गई है, ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, रात्रावपि गम्यताम कथंचित निकटम सरह वाक्यमिदम केन कथितम, यानी कि जो ये वाक्य है वो पैराग्राफ में किसके द्वारा कहा गया है ये हमसे पूछा गया है। ठीक है, चलिए डायरेक्टली पैराग्राफ में चलते हैं। यहां पर आप इसका उत्तर देख सकते हैं, अनागत विधाता, अनागत विधाता सर्वा सर्वाम्न तस्यान आहुयु इदमुचे अहो श्रुतम भवद्भिः यन्म मत्स्य जीवी भीर्भिहितं तत् रात्रावपि गम्यता कथंचित निकटम सरह उक्तंच, यानी कि ये किसने कहा था? तो ये अनागत विधाता ने कहा था। ऑप्शन नंबर तीन में इसकी बात की गई है। देखिए अनागत विधात्रा इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था मत्स्य जीविनः, मत्स्य जीविना को फिशरमैन कहते हैं, यानी कि जो मछली मारते हैं उसकी बात की जा रही है। किम वांछन्ति स्म, यानी कि उसकी क्या इच्छा थी। पहली बार वो शाम में आया था और उसके बाद मतलब रात में आया था, उसके बाद से उसकी क्या इच्छा थी ये हमसे पूछा जा रहा है। यहाँ पर आप इसका उत्तर देख सकते हैं, तन्नुनम प्रभात समय मत्स्य जीवनोत्तर समाज्ञम मत्स्य क्षयम करिष्यन्ति, यानी कि प्रभात समय सुबह के समय की बात की गई थी, ठीक है। तीसरे विकल्प में देखिए ते प्रभाते आगंतुम एच्छेन, ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है परिजनेन सह हृदय कौ निष्क्रंतो, निष्क्रंतो का मतलब कि बच निकलना, यानी कि परिवार के सहयोग से कौन बच निकला ये हमसे पूछा जा रहा है। यहां पर आप इसका उत्तर देख सकते हैं, अथ तस्य तम निश्चयम ज्ञात्वा अनागत विधाता प्रत्युत्पन्न मतिश्च निष्क्रांतो सह परिजनेन, यानी कि उत्तर क्या हो जाएगा, अनागत विधाता की बात की गई है और प्रत्युत्पन्न मस्तिष्क की बात की गई है। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर तीन अनागत विधाता और प्रत्युत्पन्न मस्तिष्क की बात की गई है, विकल्प नंबर तीन सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है प्रत्युत्पन्न मत्ते है मनसी किम आसित, यानी कि प्रत्युत्पन्न जो मछली थी उसके मन में क्या था ये हमसे पूछा जा रहा है। तो उसके मन में ये चल रहा था कि जो आ, मछली मारने वाला फिशरमैन है वो सुबह आएगा और मछलियों का विनाश कर देगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर एक में बात की गई है मत्स्य जीविनः आगत्य मत्स्यान विनाशयिष्यन्ति, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था विद्वांसः इतस्य रूपस्य किम प्रतिपदिकम, तो ये किस रूप में चलता है? तो ये ऑप्शन नंबर टू विद्वस के रूप में चलता है और इसका मतलब होता है विद्वान, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था रात्रावपि इत्यत्र का संधि वर्तते, यानी कि इसमें कौन सी संधि है रात्रावपि में हमसे पूछा जा रहा है। तो देखिए इसका संधि विच्छेद जब हम लोग करेंगे तो क्या हो जाएगा, रात्रो धन अपि, तो रात्रो का यहाँ पे ओ निकलेगा, ठीक है, और अपि का अ निकलेगा। और जब ओ, ओ के बाद कोई स्वर आता है, ओ के बाद जब कोई स्वर आता है तो ये अ में कन्वर्ट हो जाता है। देखिए ये रात्रावपि, अ व का सेंस आ रहा है आपका, रात्राव, अ व, अ व, अव, तो ये आयादि संधि का उदाहरण होता है। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। दोस्तों मैं इसी प्रश्न की बात कर रहा था, ये ग्रामर बेस्ड क्वेश्चन है जिसको सॉल्व करने के लिए आपको पैराग्राफ पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं थी, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर एक सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था अभिहितम इत्यस्मिन् पदे का धातु कस्य प्रत्ययः, यानी कि अभिहितम शब्द में धातु क्या है और प्रत्यय क्या है ये हमसे पूछा जा रहा है। तो इसमें धातु धा धातु है और क्त प्रत्यय लगा हुआ है। विकल्प नंबर तीन बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। दोस्तों प्रश्न संख्या एक सौ उनतीस से एक सौ पैंतीस तक एक अन्य पैराग्राफ पर आधारित प्रश्न पूछे गए थे।
इस पैराग्राफ के थीम को जल्दी से समझ लेते हैं। एक जलाशय में एक, एक, एक तरीके से तालाब में कम्बुग्रीव नाम का एक कछुआ रहता था। उसका एक मित्र था जिसका नाम संकट विकट था और वो हंस जाति का था, यानी हंस था, ठीक है। और उसका वो दोनों जिस सरोवर में रहते थे वो बहुत पक्के दोस्त थे। जिस सरोवर में रहते थे उसमें क्या होता था कि कम वृष्टि की वजह से, यानी बारिश कम होने की वजह से वह धीरे धीरे सूखने लगा था। तो वह किस प्रकार से अपने लिए अनुकूल परिस्थितियां बनाता है, इसी के संदर्भ में ये सब कुछ पैराग्राफ में दिया गया है। अब चलिए इसके भी प्रश्नों को डायरेक्टली देखेंगे और इस पैराग्राफ में उत्तर ढूंढने की कोशिश करेंगे। पहला प्रश्न जो इस पर आधारित पूछा गया था, निम्नलिखितेषु कम्बुग्रीवस्य मित्रम क आसीत, यानी कि निम्नलिखित में से कम्बुग्रीव जो कि कछुआ का नाम था, उसका मित्र कौन था। पहले ही लाइन में इसका उत्तर मेंशन किया गया है, अस्ति कस्मिंश्चिद जलाशये कम्बुग्रीवो नाम कच्छप तस्य च संकट विकट नामनी मित्रे हंस जातीय, यानी कि उसका मित्र जो कि हंस जाति का था उसका नाम क्या था, संकट विकट, ठीक है। उत्तर क्या हो जाएगा, संकट। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू संकटः इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, देवर्षि महर्षिणाम कथाम के कुर्वन्ति स्म, यानी कि महर्षि देवर्षि कथा नाम कौन कहते थे, ये इस सेंस में ये पूछा गया है। इसका उत्तर आप यहाँ पर देख सकते हैं, तस्य च संकट विकट नामनी मित्रे हंस जातीय परम स्नेह कोटि माश्रिते नित्यमेव सरस्तीर मासाद्य तेन सह अनेक देव महर्षिणाम कथा कृत्वा, यानी कि उसका जो हंस जाति का जो मित्र था उसके द्वारा कथा कही जाती थी, कथा करवाई जाती थी, उस सेंस में है। उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक देखिए हंस जातीय मित्रे इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, कम्बुग्रीवः केन कारणेन चिंतितः आसीत, यानी कि कम्बुग्रीव जो कछुआ था वो किस कारण की वजह से चिंतित था। तो इसका उत्तर यहाँ पर दिया गया, तस्य जीवित वयम जलाभवात संकटे आसीत, यानी कि जिस जलाशय में वो रहता था उस जल को लेकर के संकट था, क्योंकि बारिश ना होने की वजह से वो लगातार सूख रहा था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, जल स्थानम सरह अस्मिन प्रयोगे कह समासा। तो हमसे ये प्रश्न पूछ रहा है, पूछा जा रहा है कि ये जो शब्द यूज किया गया है पैराग्राफ के संदर्भ में यह किस समास के तौर पर प्रयोग किया गया है। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास में क्या होता है कि जिसमें कोई भी पद प्रधान नहीं है, बावजूद इसके दोनों पद प्रधान ना होते हुए भी किसी तीसरे अर्थ के सेंस में यहाँ पर एक तरीके से अर्थ निकलता है, तो वहां पर बहुव्रीहि समास हो जाता है, ठीक है। तो पैराग्राफ के अनुसार इसमें बहुव्रीहि समास होगा, विकल्प नंबर तीन अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखितेषु का प्रयोग अशुद्ध, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा अशुद्ध रूप में प्रयोग किया गया है। तो पैराग्राफ के अनुसार ऑप्शन नंबर तीन देखिए, सरह शुष्क अभवत, ये अशुद्ध रूप में प्रयोग किया गया, विकल्प नंबर तीन यहाँ पर अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखितेषु सांप्रतम शब्दस्य को अर्थ, यानी कि सांप्रतम शब्द का क्या अर्थ है? तो इसका प्रेजेंट टेंस में यूज करने के लिए, यानी वर्तमान समय दिखाने के लिए, अब के समय के मतलब अभी जो समय है उसके समय को दिखाने के लिए सांप्राप्त सांप्रतम शब्द यूज किया गया है। और इसी का मिलता जुलता अर्थ होता है अधुना, इसका भी मतलब होता है नाउ, यानी कि अभी वर्तमान का समय। ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है गच्छता इतस्य निर्वचनम किम अस्ति, यानी कि इस शब्द के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। देखिए ये गम धातु से बना हुआ है और क्षत्रिय प्रत्यय लगा हुआ है और तृतीया एक वचन ये रूप है, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखितेषु किम सामाजिक उपभाषा कथ्यते, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक उपभाषा के रूप में जाना जाता है। तो इसे इंग्लिश में सोशल डायलेक्ट के नाम से जानते हैं। सोशल डायलेक्ट होता क्या है, यानी कि जो हम लोग आम बोलचाल की भाषा में किसी समुदाय में या फिर किसी समूह में लोगों से बातचीत करने के लिए जिस भाषा का प्रयोग करते हैं उसे सामाजिक उपभाषा कहा जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि मैं आपसे हिंदी भाषा में इंटरेक्ट कर रहा हूँ, अंतःक्रिया कर रहा हूँ, कम्युनिकेट कर रहा हूँ, लेकिन जब मैं अपने दोस्तों के बीच में बात कर रहा होता हूँ तो मेरी भाषा हिंदी ही होती है, बावजूद इसके उसमें कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग होता है जो कि हम अनौपचारिक तौर पर दोस्तों के माध्यम से बात करने में कर रहे होते हैं। यानी कि जब हम किसी समूह में बात कर रहे हैं या फिर एक तरीके से जब किसी समुदाय के सदस्यों से बात करते हैं तो औपचारिक भाषा का उतना ध्यान ना रख करके अनौपचारिक चीज़ों का भी प्रयोग कर रहे होते हैं। यही होता है सामाजिक उपभाषा, जिसे अंग्रेज अंग्रेजी में सोशल डायलेक्ट के नाम से जाना जाता है। यानी कि दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर एक कस्यापि समुदायस्य अथवा जन समूहस्य भाषायाः विशेषता, यानी कि जन समूह यानी कि ग्रुप की बात की जा रही है और समुदाय की बात की जा रही है। यही मैं आपसे बोल रहा था कि जब हम लोग समुदाय या फिर किसी समूह विशेष में अनौपचारिक तरीके से बातचीत करते हैं तो उसे ही सामाजिक उपभाषा का नाम दिया गया है। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था भाषा अस्ति, यानी कि भाषा क्या है। ये प्रश्न थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ पर एक्चुअली प्रश्न ये पूछा गया है कि साइन लैंग्वेज क्या है, यानी कि साइन भाषा क्या होता है, ये हमसे पूछा गया है। चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि वधिर समुदायस्य, वधिर मतलब कि जो डीफ है, यानी कि एक तरीके से जो सुन नहीं सकते उसके संदर्भ में कहा जा रहा है। कृत्य संकेत समूह, यानी कि संकेत समूह क्या होता है, जो हमारे चेहरे के हाव भाव हैं, जो हमारे चेहरे के एक्सप्रेशंस हैं, जेस्चर्स हैं, उनकी बात की जा रही है। तो जो साइन लैंग्वेज होता है वो जो सुन नहीं सकते और जो बोल नहीं सकते दोनों के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर केवल बधिर यानी केवल ना सुनने वाले की बात की गई थी, और साथ ही साथ ये जेस्चर्स नहीं होते हैं, ये हमारे हाथों की उंगलियों के माध्यम से हम विभिन्न प्रकार के संकेत बनाते हैं जिसके माध्यम से कम्युनिकेट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो ये हमारे जेस्चर्स नहीं होते हैं, हमारे चेहरे के हाव भाव नहीं होते हैं, एक्सप्रेशन नहीं होते हैं, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। और वैसे भी ये मुख बधिर और जो सुन नहीं सकते दोनों के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये निगेटिव था, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, स्वाभाविकी भाषा यस्या व्याकरणम नास्ति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि साइन लैंग्वेज का अपना कोई व्याकरण नहीं होता है। तो बिना व्याकरण के कैसे एक नियम को दूसरा बंदा समझ पाता है, यानी कि व्याकरण होगा तभी तो समझ पाएगा, यानी कि एक ऐसा व्याकरण होगा जो कि बच्चों को पढ़ाता, पढ़ाया जाता होगा। जैसे कि मान लीजिए मैं आपको हिंदी लैंग्वेज में कम्युनिकेट कर रहा हूँ, आपने भी वही ग्रामर पढ़ा है जो मैं, जो कि मैंने पढ़ा है, तभी तो आप मेरे द्वारा भाषा को हूबहू एक्सेप्ट कर पा रहे हैं जैसे कि मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। यानी कि व्याकरण जरूर होगा तभी सभी बच्चे एक ही माध्यम से कम्युनिकेट कर पाते हैं। और ये विकल्प कह रहा है कि व्याकरण नहीं होता है, तो ये विकल्प निगेटिव हो गया। दूसरा देखिए स्वाभाविकी भाषा नास्ति, यानी कि एक नेचुरल लैंग्वेज नहीं है, तो ये भी विकल्प निगेटिव हो गया। एक ही विकल्प बच्चा, ऑप्शन नंबर एक देखिए, एका स्वाभाविकी भाषा यस्या व्याकरणम अस्ति, यानी कि एक स्वाभाविक भाषा है जिसकी अपनी स्वयं की व्याकरण होती है। ठीक है, तो ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, ये बहुभाषा जानन्ति ते कथ्यन्ते, यानी कि एक ऐसे व्यक्ति की बात पूछी जा रही है जो कि बहुत सारे भाषाओं को जानता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग इंग्लिश में पॉलीग्लॉट बोलते हैं, जिसे संस्कृत में बहुभाषाविद कह सकते हैं। ठीक है, बहुभाषाविद इसका बिल्कुल सटीक जवाब है, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत सारे भाषाओं को जानता है उसे बहुभाषाविद कहते हैं। ऑप्शन नंबर एक सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, कश्चिद छात्रः विद्यालयी शिक्षां स्वमातृभाषायां प्रारभते, यानी कि कोई एक छात्र है जो कि विद्यालय की शिक्षा स्व मतलब अपने मातृभाषा से प्रारंभ करता है, तत्पश्चात उच्च विद्यालय शिक्षायाः, उसके बाद से उच्च विद्यालय की जो शिक्षा है यानी कि हाई स्कूल की बात की जा रही है, हाई स्कूल जो है वो बच्चा आ, समाप्त समाप्ति पर्यंतम यानी कि समाप्त करने के दौरान अनेका भाषा जानाती, यानी कि कई भाषाओं को वो जानता है। भाषा शिक्षण से इयम पद्धति का कथ्यते, यानी कि अपनी मातृभाषा से विद्यालय शिक्षा प्रारंभ करके उच्च विद्यालय में विभिन्न प्रकार के अनेक भाषाओं को जानना, ये भाषा शिक्षण की पद्धति को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर देखिए मातृभाषा आधारित बहुभाषीयता, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। एनसीएफ 2005 बहुभाषिकता को एक संसाधन के तौर पर देखता है। इसका मतलब ये हुआ कि मातृभाषा का प्रयोग करेंगे बच्चे प्राइमरी स्तर पर अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए, और जैसे जैसे वो विद्यालय के संपर्क में आएंगे तो विद्यालय की औपचारिक भाषा सीखेंगे और अन्य भाषाओं के संपर्क में आने की वजह से वो अन्य भाषाओं को भी सीख पाएंगे। यानी कि शुरुआत किससे हो रही है? शुरुआत हो रही है बच्चे की मातृभाषा से, और उसके बाद से वो अन्य भाषाओं को जानने लग रहा है, तो ये हो जाएगा मातृभाषा आधारित बहुभाषिकता। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषाया सह संलग्नतायाः अर्थो अस्ति, यानी कि भाषा के साथ इंगेजमेंट होना, भाषा के साथ संलग्न होना, इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ ये होता है कि जो शिक्षार्थी हैं, जो लर्नर्स हैं, वो लैंग्वेज में काम कर रहे हैं, यानी भाषा में काम कर रहे हैं किसी उद्देश्य को पूर्ण करने के संदर्भ में, ठीक है। तो दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू में बात की गई है छात्रः स्व उद्देश्यम, यानी कि एक उद्देश्य के साथ भाषायाम कार्यम कुर्वन्ति, यानी कि भाषा में वो काम कर रहे हैं। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा, क्योंकि जब बच्चे भाषा के साथ काम कर रहे होते हैं तब वो भाषा के साथ संलग्न होते हैं, ठीक है, और किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखितेन केन छात्राः स्वोद्देश्यम भाषायाः प्रयोगम कुर्वन्ति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि इस चारों विकल्पों में से कौन सा ऐसा विकल्प है जो शिक्षार्थी को भाषा के उद्देश्य पूर्ण इस्तेमाल करने को दर्शाता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक प्रमाणिकेन कार्येण, यानी कि ऑथेंटिक टास्क की बात की जा रही है। ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था श्रुति ही घटना नाम सूचनार्थम पत्रिकां पठति, यानी कि जो श्रुति है एक बालिका है, एक शिक्षार्थी है, जो कि किसी विशेष सूचना के खोज के लिए पत्रिका को पढ़ रही है। तस्याम पठनम किम कथ्यते, उसका पढ़, उसका जो पठन है उसे क्या कहा जाएगा। तो ध्यान से समझिएगा, किसी सूचना के लिए वो पत्रिका को पढ़ रही थी, यानी कि सर्च कर रही है किसी इंफॉर्मेशन को। तो जब भी सर्च किया जाता है तो उसका उत्तर होता है स्कैनिंग, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार देखिए परिवीक्षणम, यानी स्कैनिंग इसका बिल्कुल सटीक जवाब होगा। विकल्प नंबर चार सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था लेखने भाषणे च प्रयुक्ताः शब्दा कथ्यन्ते, यानी कि लिखने में और वाचन करने में जो शब्द का प्रयोग किया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं। तो देखिए भाषा के चार कौशल होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। चारों कौशल में आप शब्दों का ही प्रयोग कर रहे होते हैं। जैसे कि आप मेरे द्वारा बोले जा रहे शब्दों को सुन रहे हैं, आप कान से सुन रहे हैं, तो मैं जो बोल रहा हूं वो शब्दों को ही आप सुन पा रहे हैं, शब्द को ही सुन रहे हैं। अगर मैं कुछ बोल रहा हूं तो शब्दों के माध्यम से ही आपको बता रहा हूं। और जब मान लीजिए मान लीजिए मैंने यहाँ पर कुछ लिखा, नीरज लिखा, तो मैं यहाँ पर एक शब्द लिख रहा हूँ और आप मेरे द्वारा लिखे इस शब्द को पढ़ रहे हैं, तो ये भी एक शब्द को ही आप पढ़ रहे हैं। यानी कि जो भी कौशल होता है उसमें हम लोग शब्दों के साथ ही ट्रीट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो हमसे ये पूछा जा रहा है कि लिखने और वाचन में यानी कि भाषण में जो शब्द प्रयुक्त होते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं। तो देखिए चारों कौशल को दो भागों में बांटा गया है, एक प्रोडक्टिव स्किल और एक रिसेप्टिव स्किल। प्रोडक्टिव स्किल मतलब कि किसी चीज को प्रोड्यूस करना। अब भाषा में हम लोग क्या प्रोड्यूस करेंगे, बोल करके शब्द ही तो प्रोड्यूस करेंगे। तो जब मैं बोल रहा हूं तो मैं भाषा को प्रोड्यूस कर रहा हूं, जब मैं लिख रहा हूं तो मेरे लिखने के द्वारा ये शब्द प्रोड्यूस हो रहा है। लेकिन जब आप मेरे के द्वारा मेरे द्वारा बोले जा रहे भाषा को सुन रहे हैं तो आप प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, सिर्फ आप रिसीव कर रहे हैं मेरे द्वारा बोले गए शब्दों को। या फिर जब मैं लिख रहा हूं और आप इस लिखे हुए शब्द को पढ़ रहे हैं, इस लिखे हुए शब्द को पढ़ रहे हैं, तो आप इस लिखे हुए लेख को रिसीव कर रहे हैं। यानी कि सुनना और पढ़ना जो है वो रिसेप्टिव स्किल है, और इस दौरान आप पूरे तरीके से निष्क्रिय बने हुए हैं, केवल आप रिसीव कर रहे हैं। रिसीव करने के दौरान आप निष्क्रिय बने हुए हैं, यानी कि जो रिसेप्टिव स्किल होता है यानी कि सुनना और आ, सुनना और पढ़ना जो होता है वो एक तरीके से आ, निष्क्रिय शब्दावली का उदाहरण है, और लिखना और बोलना जो होता है वो सक्रिय शब्दावली का उदाहरण होता है, ठीक है। और इसे हम लोग प्रोडक्टिव स्किल बोलते हैं। ध्यान से समझ लीजिए, जो प्रोडक्टिव स्किल है यानी कि लिखना और बोलना वो सक्रिय शब्दावली होगी, और जो रिसेप्टिव स्किल है यानी कि सुनना और पढ़ना वो निष्क्रिय शब्दावली होगी। प्रश्न में हमसे लिखने और बोलने की बात की गई थी, तो ये प्रोडक्टिव स्किल है, और प्रोडक्टिव स्किल क्या होता है, वो सक्रिय शब्दावली होता है। विकल्प नंबर तीन अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखितेषु किम संज्ञानात्मक शैक्षणिक सक्षमता अस्ति, यानी कि हमसे ये बोला जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञानात्मक शैक्षणिक सक्षमता है, और इसे अंग्रेजी में हम लोग कॉग्निटिव एकेडमिक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी यानी सी ए एल पी बोलते हैं। देखिए दो प्रकार की भाषा क्षमता होती है, एक होता है बी आई सी एस, ध्यान से समझिएगा बी आई सी एस यानी कि बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल। जब हम लोग अनौपचारिक तरीके से एक दूसरे दोस्तों के बीच या फिर परिवार के सदस्यों के बीच या फिर समाज के लोगों के बीच ग्रुप्स में जब हम लोग बात करते हैं अनौपचारिक तरीके से, तो वो बी आई सी एस होता है। और जब हम लोग औपचारिक तरीके से विद्यालय में बात कर रहे हैं या फिर औपचारिक तरीके से लिखने की बात आएगी, देखिए बोलने से ज़्यादा औपचारिक तरीके से हम लोग लिख रहे होते हैं। जैसे कि बोलते समय आप कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग कर लेते हैं कि मेरे को, तुम्हें, तेरे को, ये सभी शब्द आप बोलने में प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन लिखने में आप मेरे को तेरे को नहीं लिखेंगे क्योंकि वो औपचारिक नहीं होगा, वो अनौपचारिक होता है, ठीक है। यानी कि जो सी ए एल पी है वो पूरी तरीके से औपचारिक भाषा को रिप्रेजेंट करता है, जो कि अगर लिखने वाला ऑप्शन होगा तो वो हमारा सबसे सटीक उत्तर होगा, ठीक है। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे, यानी कि लिखने में ही हम सबसे ज्यादा औपचारिक भाषा का प्रयोग कर रहे होते हैं, और चूंकि सी ए एल पी औपचारिक भाषा से रिलेटेड है, इस वजह से चलिए विकल्पों में डायरेक्टली ही हम लोग चलते हैं। यहाँ पर देखिए चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कस्मि कस्मिंचिद भोजनालये भोजनादेशालय भोजन सूचे अध्ययनम, यानी कि हमसे ये कहा जा रहा है कि reading a menu in restaurant for ordering food for oneself, यानी कि आ, किसी रेस्टोरेंट के मेनू कार्ड को पढ़ करके और, और खाना को ऑर्डर करने के संदर्भ में कहा जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पढ़ने की बात आई है, ठीक है, पढ़ पढ़ करके ऑर्डर देने की बात आई है, कहीं से भी लिखने की बात नहीं आ रही है या फिर औपचारिक भाषा की बात नहीं आ रही है। औपचारिक भाषा का प्रयोग हम लोग लिखने में ज़्यादा करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ पढ़ने की बात हो रही है, इस वजह से ये वाला उत्तर हमारा नहीं होगा। दूसरा देखिए, तीसरा देखिए, समीप इस समीपस्थ नगरे मनोरंजन उद्याने पर्यटन पर्यटनस्य विषय सहपाठी भी वार्तालापः, यानी कि ये कहा जा रहा है कि एक क्लासमेट से आ, किसी टूर के अनाउंसमेंट के बारे में एक तरीके से चर्चा की बात की जा रही है, ठीक है? उनसे चर्चा यानी उससे बातचीत करने की बात की जा रही है। समीप नगर में मनोरंजन उद्यान पर्यटन विषय के संदर्भ में सहपाठी से वार्तालाप करने की बात की जा रही है। तो जब वार्तालाप किया जाता है तो सहपाठी से वो भी तो हम लोग कभी-कभी कुछ अनौपचारिक भाषा का भी प्रयोग कर देते हैं, ठीक है? तो ये अनौपचारिक भाषा का भी यूज हो सकता है, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि सी ए एल पी डायरेक्टली औपचारिक भाषा की बात करता है। पहला देखिए कहा जा रहा है कि जन्म दिवसांते दैनिकी लेखनम, यानी कि जन्मदिन के अवसर पर किसी के लिए एक डायरी लिखने के सेंस में कहा जा रहा है। तो ये भी जो जन्मदिन किसी दोस्त का ही जन्मदिन होगा तो दोस्त के जन्मदिन में हम लोग औपचारिक के बजाय अनौपचारिक चीज़ें भी उसकी डायरी में लिख सकते हैं, ठीक है। इस वजह से ये भी हमारा सी ए एल पी का उदाहरण नहीं है। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर टू देखिए, जलवायु परिवर्तनस्य जनजीवने प्रभावः इत्यस्मिन् विषये समाचार पत्रा समाचार पत्राय लेखनम लेख लेखस्य लेखनम, यानी कि हमसे ये कहा जा रहा है कि writing an article for newspaper on the impact of climate change on people's life, यानी कि एक आर्टिकल लिखने की बात की जा रही है न्यूज़पेपर के लिए जिसमें जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है उसका लोगों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा है उसके सेंस में। तो यहाँ पर जब आप न्यूज़पेपर में आर्टिकल लिख रहे होंगे तो निश्चित तौर पर औपचारिक भाषा का प्रयोग कर रहे होंगे, ठीक है। तो इसमें सबसे ज़्यादा औपचारिक भाषा का प्रयोग होगा, इसलिए विकल्प नंबर दो बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, लेखनस्य प्रक्रिया पद्धतिम सुंदर लेखनाय किमर्थम आदर्श पद्धति रूपेण युवम मन मन्यध्वम, यानी कि हमसे ये पूछा जा रहा है कि लिखने की जो प्रोसेस अप्रोच है उसको बेहतर क्यों माना जाता है एक बेहतर लेख लिखने के संदर्भ में। तो जो प्रोसेस अप्रोच होता है सबसे पहले उसके उसके बारे में जान लेते हैं, यानी प्रोसेस अप्रोच यानी कि प्रक्रिया पद्धति की बात की जा रही है। जब भी किसी के बारे में लेख लिखने की बात आती है तो सबसे पहले हमारे अंदर विचारों की उत्तेजना जन्म लेती है, यानी कि किस टॉपिक पर लिखना है उसके बारे में हम लोग हमारे माइंड में एक ब्रेन स्टॉर्मिंग होता है, ठीक है। उसके बाद से क्या होता है कि हम मोटा मोटी आउटलाइन तैयार कर रहे होते हैं कि किस टॉपिक पर लिखना और क्या लिखना है। उसके बाद से ड्राफ्टिंग तैयार करते हैं कि उस टॉपिक के बारे में क्या हेडिंग बनाएंगे हम लोग, क्या सब हेडिंग होगा और उसके अंदर क्या कंटेंट लिख रहे होंगे। उसके बाद से हम लोग वेरीफाई करते हैं कि जो चीज़ हमने तय किया है क्या वो सही है, उसका क्रॉस चेकिंग करते हैं और अगर हमें लगता है कि उसमें कुछ करेक्शन की आवश्यकता है तो उसमें करेक्शन भी किया जाता है और लास्ट में फाइनल ड्राफ्टिंग की जाती है। तो ये पूरा प्रोसेस होता है। अब हमसे ये पूछा जा रहा है कि ये पद्धति आदर्श पद्धति के रूप में क्यों जानी जाती है, तो ये इसलिए जानी जाती है क्योंकि बच्चे इसमें पूरा स्टेप बाय स्टेप एक एक प्रोसेस से होकर के गुजरते हैं। यानी कि देखिए चौथे विकल्प में बात की गई है प्रक्रिया पद्धति ही उत्कृष्ट लेखनस्य विकासाय बहविषु अवस्थासु गंतुम छात्रान् सक्षमान करोति, यानी कि प्रोसेस अप्रोच हमें यानी शिक्षार्थियों को ये इनेबल करता है कि वह विभिन्न प्रकार के वेरियस स्टेजेस से होकर के गुजरे, जो कि एक अच्छे लेख लिखने के संदर्भ में, विकसित करने के संदर्भ में उनकी मदद करता है। यानी जितने ज़्यादा प्रोसेस से होकर के गुजरा जाएगा उतना ही लेख आदर्श पद्धति के तौर पर लिख करके उभर करके आएगा। यही विकल्प नंबर चार कह रहा है और यही बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखितेषु किम भाषा शिक्षणाय उत्पादन आधारितम कार्यम अस्ति, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा भाषा शिक्षण के उत्पादन आधारित यानी आउटपुट बेस्ड कार्य होगा। ठीक है, चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि छात्राः राजनैतिक विषय समाचार समाचारम पठन्ति, यानी कि बालक जो है, जो छात्र हैं वो पॉलिटिकल इशू पर न्यूज आइटम को पढ़ रहे हैं, तो केवल ये पढ़ने से संबंधित है, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा, संकुचित है। दूसरा देखिए, अनुच्छेद लेखनाय विचारणाम संकल संकलनाय छात्रा समूहे कार्यम कुर्वन्ति, यानी कि जो शिक्षार्थी हैं वो ग्रुप में काम कर रहे हैं इसलिए कि ताकि वो इन्फॉर्मेशन को गैदर यानी कि इकट्ठा कर सके फॉर राइटिंग ए पैराग्राफ, यानी एक पैराग्राफ लिखने के लिए। तो यहाँ पर ये प्रोसेस अंतिम रूप से नहीं है। हमसे प्रश्न में पूछा गया था कि आउटपुट बेस्ड, यानी कि कुछ ना कुछ हमें आउटपुट मिले, फाइनल लेख की भी जिसमें बात की जा रही हो। जैसे कि इसके पहले वाले प्रश्न में मैंने आपको बताया था कि प्रोसेस अप्रोच में कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं, तो फाइनल स्टेप की बात की जाती तब वो आउटपुट बेस्ड होता, ठीक है। तो ये भी फाइनल स्टेज की बात नहीं की जा रही है, अभी केवल और केवल इकट्ठा करने की बात की जा रही है, एक तरीके से आइडिया को इकट्ठा करने की बात की जा रही है, ठीक है। तो ये भी विकल्प हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि फाइनल आउटपुट नहीं था। तीसरा देखिए, चित्राणाम क्रमानुसारम प्रक्रिया वर्णाय चिंततम, यानी कि ये कहा जा रहा है कि एक सीक्वेंस में पिक्चर्स तो लगाने की बात की जा रही है ताकि एक प्रोसेस को डिस्क्राइब किया जा सके, ठीक है। यहाँ पर देखिए प्रक्रिया का वर्णन किया जा सके, इसलिए चित्रों को क्रम से लगाने की बात की जा रही है, ठीक है। तो ये भी अंतिम रूप नहीं है, क्योंकि अंतिम रूप तो तब होता जब फाइनल ड्राफ्टिंग के बाद से जब लेख लिख लिखा जाता तब होता फाइनल आउटपुट, यानी कि उत्पादन आधारित होता। तो ये भी अंतिम चरण नहीं है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, प्रक्रिया पद्धतिम अनुकुर्वती समाचार पत्रे छात्रा लेखम लिखंती। अब यहाँ पर देख लीजिए, इसका मतलब क्या हुआ कि जो शिक्षार्थी हैं वो एक आर्टिकल लिख रहे हैं न्यूज़पेपर के लिए प्रोसेस अप्रोच को अपनाते हुए, ठीक है, यानी कि प्रक्रिया पद्धति को अपनाते हुए। प्रक्रिया पद्धति में क्या मैंने बताया था कि सबसे पहले विचारों की उत्तेजना जन्म लेती है, यानी ब्रेन स्टॉर्मिंग, उसके बाद से मोटा मोटी आउटलाइन तैयार किया जाता है, उसके बाद से ड्राफ्टिंग की जाती है, उसके बाद से रीचेकिंग की जाती है, फिर फाइनल ड्राफ्टिंग होता है और लास्ट में लिखा जाता है। तो यहाँ पर छात्र लिख चुके हैं, लिखने का काम कर चुके हैं, इस वजह से ये फाइनल आउटपुट है और इस वजह से यही वाला उत्पादन आधारित यानी आउटपुट बेस्ड का उदाहरण होगा। विकल्प नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, व्याकरणस्य अध्यापन संदर्भे किम कथनम असत्यम अस्ति, यानी कि व्याकरण के अध्यापन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है यानी कि गलत है। चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि अध्ययनस्य स्रोत रूपेण पाठ्य पुस्तकानां प्रयोगः, यानी कि अध्याप अध्ययन के स्रोत के रूप में पाठ्य पुस्तक का इस्तेमाल करना। तो जाहिर सी बात है जो बच्चों का टेक्स्ट है उसमें जो कहानियां दी गई हैं उसी कहानियों के माध्यम से बच्चे को व्याकरण के विभिन्न नियम पढ़ाए जाते हैं। व्याकरण के लिए अलग से बच्चों को नहीं पढ़ाया जाता, यानी कि बच्चे को जिस संदर्भ में पढ़ाया जा रहा है, जिस कॉन्टेक्स्ट में पढ़ाया जा रहा है, जो कहानी पढ़ाई जा रही है उसी के माध्यम से व्याकरण पढ़ाने जा, पढ़ाए जाने की बात की जाती है। तो यानी उनके पाठ्य पुस्तक का प्रयोग बिल्कुल किया जाएगा। ये विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव था, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। दूसरा देखिए, भाषण कार्य छात्र से दोषपूर्ण भाषाया उदाहरणम प्रयोग, यानी कि बच्चों को व्याकरण सिखाने के संदर्भ में कई बार हम लोग गलत चीज़ों का भी उदाहरण दे रहे थे कि देखिए वो जो प्रयोग कर रहा था उस तरीके से वो गलत था, ताकि अन्य बच्चों को अवेयर किया जा सके कि गलत तरीके से व्याकरण का प्रयोग ना करे। तो ये भी बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा, पॉजिटिव है, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था। चौथा देखिए, अध्यापन विषय से उदाहरणाम वाक्य रूपे प्रयोगः, यानी कि अध्यापन विषय के संदर्भ में उदाहरण के तौर पर वाक्य के रूप में प्रयोग करना, यानी कि जो बच्चे को व्याकरण पढ़ाया जा रहा है उसको उदाहरण के तौर पर वाक्य के रूप में प्रयोग करना। तो जाहिर सी बात है जो भी टॉपिक आप पढ़ा रहे हैं उसका एग्जाम्पल तो देंगे ही ना, और वाक्य रूप में देंगे, इस वजह से ये भी बिल्कुल पॉजिटिव हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव पूछा गया था। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर तीन देखिए, शब्दानाम तथा संरचनाया प्रदर्शनाय चित्रणाम उपयोगः, यानी चित्रों का उपयोग किया करने की बात कर रहा है कि शब्दों के और संरचना यानी स्ट्रक्चर, लैंग्वेज का जो स्ट्रक्चर होता है उसको चित्रों के माध्यम से रिप्रेजेंट करने की बात कर रहा है। तो चित्र अप्रोप्रिएट नहीं है किसी भी लैंग्वेज के स्ट्रक्चर को डिफाइन करने के संदर्भ में, ये निगेटिव सेंस में, और चूंकि हमसे असत्य ही पूछा गया था इस वजह से ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषा संदर्भे निम्नलिखितेषु किम सत्यम नास्ति, यानी कि भाषा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है। चौथा दिया गया है, भाषा मुख्यतः भाष्यते, यानी कि लैंग्वेज इज प्राइमरीली स्पोकन। जाहिर सी बात है जब मैं बोल रहा हूं तो लैंग्वेज का ही इस्तेमाल कर रहा हूं, तो ये विकल्प तो बिल्कुल पॉजिटिव है, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था। तीसरा देखिए, प्रत्येकम भाषा या व्याकरणम अस्ति, यानी कि प्रत्येक भाषा का अपना व्याकरण होता है, तभी तो जो मैं बोल रहा हूँ मेरे स्ट्रक्चर, हिंदी के स्ट्रक्चर को समझ पर करके आप उसका अर्थ ग्रहण कर पा रहे हैं, यानी सभी भाषाओं का अपना व्याकरण होता है। यह भी विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव है और चूंकि हमसे निगेटिव पूछा गया था इस वजह से यह भी हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, भा, भाषार्थ लिपि अनिवार्य नास्ति, यानी कि जो स्क्रिप्ट है वो एसेंशियल नहीं है सभी लैंग्वेज के लिए, तो ये भी बात बिल्कुल सही है, सभी भाषाओं की अपनी लिपि नहीं होती है और इसलिए ये अनिवार्य भी नहीं है, इस वजह से ये चूंकि सही है और प्रश्न में हमसे नेगेटिव पूछा गया था इस वजह से ये हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर एक देखिए, प्रत्येकम भाषायाः लिपि भवति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि प्रत्येक भाषा की अपनी लिपि होती है, तो ये विकल्प निगेटिव है। कई ऐसी भाषाएं जिनकी अपनी स्वयं की लिपि नहीं है और चूंकि ये निगेटिव था और निगेटिव ही हमसे पूछा गया था इस वजह से विकल्प नंबर एक बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषायाः शिक्षणे परीक्षणे वा कास्मिंचित् पाठे यदि प्रत्येकं षष्ठ शब्दः लुप्यते एतत् कार्य कार्यम किम कथ्यते, यानी कि ये कहा जा रहा है कि भाषा सीखने के लिए एक टेस्टिंग टास्क जिसमें प्रत्येक छह शब्दों के बाद से एक शब्द को एक तरीके से ड्रॉप कर दिया जाता है, तो ये कार्य क्या कहलाता है। तो देखिए आप लोग बैंकिंग का एग्जाम अगर दिए होंगे या फिर कोई भी एग्जाम में आप लोगों ने क्लोज टेस्ट दिया होता है, उसमें क्या होता है कि एक पैराग्राफ मेंशन किया गया रहता है और उस पैराग्राफ में बीच-बीच में कुछ वर्ड्स गायब होते हैं, उसी की बात की गई है यहाँ पर। बिल्कुल क्लोज टेस्ट यानी कि शब्द लोप बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि प्रत्येक छठवां जो शब्द है उसको लोप कर दिया गया, स्किप कर दिया गया और इसे ही क्लोज टेस्ट कहते हैं। ऑप्शन नंबर टू इसका अप्रोप्रिएट जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखितेषु किम कार्यम शिक्षण से मूल्यांकनम अस्ति, यानी कि हमसे ये बोला जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा असेसमेंट एज लर्निंग टास्क है। असेसमेंट एज लर्निंग टास्क की बात की जा रही है, कौन सा है ये हमसे पूछा गया। देखिए टास्क पूछा गया था, ठीक है। चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है कि वर्षांते समय समेकित परीक्षा, यानी कि ये समेटिव एग्जाम की बात कर रहा है, तो ये आ, एक तरीके से निगेटिव माना जाता है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की बात करता है और ये क्या होता है, ये योगात्मक परीक्षा है जो कि आपके सत्र के अंत में होता है, तो ये निगेटिव हो गया। तीसरा देखिए निर्माणात्मक या सत्र परीक्षा की बात की जा रही है, यानी कि जो आपका टर्म एग्जाम होता है फॉर्मेटिव टेस्ट की बात की जा रही है, तो ये भी विकल्प निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा, क्योंकि असेसमेंट एज लर्निंग के तौर पर इसको नहीं देखा जाता है। दूसरा देखिए साप्ताहिक परीक्षा तथा मासिक परीक्षा की बात की जा रही है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए परियोजना कार्यम और दत्त कार्यम। परियोजना कार्य यानी कि प्रोजेक्ट वर्क की बात की जा रही है। प्रोजेक्ट में क्या होता है कि हम विभिन्न प्रकार के सर्वे के आधार पर या फिर लोगों से प्रश्न पूछ रहे होते हैं डेटा को एकत्रित करने के आधार पर, और उसके बाद से डेटा को एनालिसिस करके हम लोग किसी पर्टिकुलर रिजल्ट पर पहुंच रहे होते हैं। तो इस दौरान छात्र अपना खुद का मूल्यांकन कर सकता है और अधिगम प्रक्रिया में, और यही हमसे पूछा गया था कि असेसमेंट एज लर्निंग, शिक्षण से मूल्यांकन में पूछा गया था और ये टास्क पूछा गया था, तो परियोजना कार्यम और दत्त कार्यम इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। विकल्प नंबर एक सही उत्तर है। दोस्तों ये पेपर पूरा सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप CTET previous year upper primary के साथ प्राइमरी में पूछे गए सभी सब्जेक्ट, सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन के साथ साथ सीटेट में पूछे जाने वाले सभी सब्जेक्ट्स के कंप्लीट पेडागॉजी को डिटेल में देखना और पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।